जी हाँ बेहनों भाईयों सोनो टेक कैसिट कंपनी पेश करती है खतोली कंपिटीशन भाग दो बाई सुनोरे सुनों भाई महरबानों पबलिक की विशेज फरमाईस पर एक रागनी लेकर क्या रहे हैं बाई संत्राम बन जारा एमन सहापुर कदड़ा और लिख्या है कि फोजी की पत्नी की भी आजब जिंदगानी होती है जब दुनिया सोती है तो वो बैठ कर रोती है एक नई नमीली दूलन को छोड़ कर उसका फोजी पत्ती अच्छानक चिठ्थी आजाने से फोज में चला जाता है उदर महरबानों जाड़े कम मौसम आ जाता है तो एक रोजी फोजी की पत्नी तो फोजी की याद आती है और बैठ कर वो एक अपने पत्ती को बुलाने के लिए तिछी लिखती है और तिछी में क्या हुआला लिखती है ये बात भाई संच नाम बढ़ जार आपके सामने तुनाएंगे ओ पिया फोजी घर अपने तु जल्दी अब दोड के आजा नोकरी छोड के आजा पिया दोड के आजा नोकरी छोड के आजा तड़ फे है एरी ब्याहता जूटी से तुनाता रजा तोड के आजा नोकरी छोड के आजा पिया दोड के आजा नोकरी छोड के आजा वो जाडों का मोसम आया पिया मिलने कुपिया से तड़ फेजिया विया जों का मोसम आया पिया मिलने कुपिया से तड़ फेजिया आजा सजरा तेरी राहत को क्यों सजनी को तन भुला दिया मन तरसे ने न परसे मेरे पीतम बोडर से मूँ मोड के आजा नौकिरी छोड़ के आजा पिया दोड़ के आजा नौकिरी छोड़ के आजा ये चीठी भेज रही सजना इसे पढ़के घर को आजाना ये चीठी भेज रही सजना इसे पढ़के घर को आजाना चीठी में दिल की बातिल की तुम अपना वचन निभाजा ना तड़ पावे युजवानी आई है रात सुहानी चत दोड के आजा नोकिरी छोड के आजा पिया दोड के आजा नोकिरी छोड के आजा ओ एक बार पिया तू घर आजा तुझे दिल में छुपा के धर लोगी एक बार पिया तू घर आजा तुझे दिल में छुपा के धर लोगी दीने से लिपट के रह जाओं वाहों मैं तुझे मैं भर लूँगी मुझे भूले पिया मत ना करूं भिनती मेरे सजना हत जोड के आजा नोकिरी छोड के आजा पिया दोड के आजा नोकिरी छोड के आजा भोजन की तडप कोई क्या जाने तडपे हैं भरी जुआनी में भोजन की तडप कोई क्या जाने तडपे हैं भरी जुआनी में ओ जीगी बहु की चर्चा तो भरे मुन्ना बाज सिहानी में मन रोवे रहा जोवे पिया मेरे समय खोवे क्यूं दोड़ के आजा नोकिरी छोड़ के आजा पिया दोड़ के आजा नोकिरी छोड़ के आजा पिया पोजी घर अपने तू जल दी अब दोड़ के आजा नोकिरी छोड़ के आजा मैं निकला गटी लेके रस्ते में वह सडक पे एक मोड़ आया मैं उत्ते दिल छोड़ आया एक मोड़ आया मैं उत्ते दिल छोड़ आया वाइन लेडिस का करवारे कुछ दैना इतना तो आप महरमानों एक गाना लेकर क्या रही है आपके सामने शिरी मत्ती पुस्पा गुसाइं दिल ली और महरमानों बात पे कुछ ऐसी है कि जो आजकल हमारे समाज पर एक गुराई चल रही है एस वह है अल्ट्रा सांड हो जाते ये अल्ट्रा सांड कराने के लिए विम अगर लड़का हुआ तो घर में खुसी और लड़की हुई टो घर में मातम सागलता है और गरब्पात करनाने कि सोचते हैं तो उस लड़की की आतमा अपनी मां को धिकार वही है कि मां लड़की भी तु नाम कर सकती है इंद्रा भी लड़की थी रानी लक्षम. भाइल लड़की थी तो एक बात के दवाल स्की आत्मा किस तरह आपनी अपो क्यों क्या लिखा वहला सुनिए पुषपाजी से सब बेटा प्यारा लागे गोदी में लाड़ लड़ावे तू बोज समझ के माता तू मुझ को कतल करावे सब बेटा प्यारा लागे गोदी में लाड़ लड़ावे तू बोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे इंदराल अचनी बाई मैं भी तो बन सकती हूँ उधमी और भंगत सिंग जैसे बेटे हैं जण सकती हूँ खुल रोसन कर सकती हूँ तेरा बेटी हिमान बढ़ावे क्यों बोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे तू मोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे बेटा से जादा बेकी तो मा का भाव करे हैं सब मेरी आत्मा जाने, तू जैसा न्याव करे हैं दिल मेरा चाव भरे है, संसार देखना चाहवे क्यों बोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे क्यों मोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे जन्ज भी कर दुनिया के सब तन पे में सहदू रूखे सुके खाके, हरे तु कुड़ों पे दिलूँगी हो बड़े भाग दुनिया में, जो जनम मनुष का पावे तू बोज समझ के माता, तू मुझे को कतल करावे तूं बोज समझ के माता तूं मुझ को कतल तरावे हो बेटी लच्मी घर की सब दुखडे दूर भगे है सायक बराबर हो से जो कन्यादान करे है गुरु पीरु रंग भरे है घर बीर घाट ना पावे तूं को समझ के माता तूं मुझ को कतल करावे तूं बोज समझ के माता तूं मुझ को कतल करावे तुझ सूरज कहूँ या चंदा तुझ दीप कहूँ या तारा मेरा नाम करेगा रोशन जग में मेरा राज दुलारा चमा करो महराट पीता क्यूं मारी कपाते जान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है ओ चमा करो महराट पीता क्यूं मारी कपाते जान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है मोसीरजैसी दुनिया भर मेना नारी दरम डिगावे अपना पर बेटो से तुयारी बेहुत दिपापन कलियारी को गोत बडी सैता तुम्हें क्या हो गया है चमा करो महराज पिता क्यों पानी खपाते जान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है लो वैगा मूड पकड़ के मत नाहा मैं तुझतावैं वो नेरी दो काखाता जो अपनों नेरे टुक्राव है वो जो जैरो की रह सीथ में आवैं वो नर्पस समान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें जाओ गया है ओ चम्हा करो महराज किताचु मारी खपाते जान तुम्हें जाओ गया है तुम्हें जाओ गया है तेरे दो बालक है मत कर दिल सरन्यारे किसे गैली ती पैपिता जी हमें को आज सता रे बिन मैया के राद दुलारे हमा लग नादान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है ओ चम्हा करो महराज पिता क्यूं मारी खपत्रे जान तुम्हें क्या हो गया है मैं क्या हो गया है गुरू बीमराज करिये रहम मेरे दाता बिन मैया के जग मैं कोई बेटो को न चाता क्यूना मरे लाड़ लड़ा पिता से रिपालिय जान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है हो चम्हा करो महराज पिता क्यूं मारी खपते जान तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें क्या हो गया है अरी मेरे खुले हुए है अरी जाव जिगर मैं करी तरद पुराणा दिल में करन नगन करन को पुलवाई तुदे आज भरी मैं पिले मैं खुले हुए है घावी जिगर मैं तरद पुराणा दिल मैं नगने करण को बुलवाई तुदे आज भरी मैं फिले मैं पतने दिल्ली में मुझे अंधे बताया वल्ली कडवी वाणी अबनाया पा देखे रहे नतु पाच्य पती की गाणी अरी सती भीरिका एक पती हो जती सती दो प्राणी लेला मैं नूहीली करांजा उनकी अमरे कहाणी परिपलना चत्ती तूपट राणी जावेका वले फिल मैं नगन करण को बुलवाई तुझे आज भरी मैं फिले मैं परिपलना चत्ती तूपट राणी जावेका वले फिले मैं परिपलना चत्तती तूपट राणी जावेका वले फिले मैं नूहीली करांजा वले फिले मैं जीते पती को यम्राज सैलाती सननंगा नाच नचावूंगा मैं करवज्जर की छत्ती सारी सभा खुद हो जाया कैरो के पंचाती परिमेरी जंगा तुझको चत्तिल जंगे मिल्ले गीर दिल मैं नगन करण को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं परिकुन्ती के बाचो वेट्टाया निच्ची नड़ी जुकावेंगे आजवरी मैं फिले मैं किरन्नंगा नाचे बड़े देठना जुत्रे ही मात्री आवेंगे परे धीन वल्ली की गदाहारी की न अर्जुन बाने चलावेंगे गंदारी के सुतिया गैतने आखे कुने बचावेंगे परे करण वल्ली भी चालेंगे जबुरे चंके गितू जिल मिल मैं नगने करण को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं नगने करण को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं परिस्तारे घावे वरूंगा दिलिके कसर कड केचाना जू समय आत से लिकेड गया तो फेर हात ना आना पर कैपर मदबचेपन में लग्या गान का रोग पुराना मैं ताब दिंग दुख्यारी की जाके दिर बंधाना पर चोरा वाला वस्ति पना गंगा जी के आतल में नगन करन को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं मेरे खुले हुए है गावे दिगर में तरद्य पुराना दिल मैं नगन करन को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं में नगन करन को बुलवाई तुझे आजवरी मैं फिले मैं कि अधिए प्रेविस रोता हो एक ऐसे कलाकार हर्यान यूपी दिल्नी में कम्सिजन की दुनिया में बहुत ही नाम कमाया है वह है भाई धर्मितवट ठीक्री भूजर निवासी तुझे अधि पुलीजिए पब्लिक की हाथ फर्माल पर एक रारणी राजा मोर्दज के त्यास से किस समय की होगी सुनिये वो खुद भरन लेकरेंगे तो प्रेमियों जैसा कि मुझे आधरनी मेजिनमेंट कमेटी ने एक रागनी का मोका दिया है तो वो किस्सा होगा राजम मोर्दज का और महरवान बात उस मौके से कि जब बचनों में बंदे हुए राजम मोर्दज बाड़ी के घर पहुंचते हैं और बाड़ी से आरा मांगते हैं तो बाड़ी कहने लगया कि महराज किसी हलकारे को भेज दिया होता मैं खुद आरा लेकर के आपके पास तहुंच जाता कि राजम मोर्दज के लेगा कि भई बाड़ी बात एशी नहीं है बात वो मैं बता रहा हूं जो वच्णों में जिसमें मैं बढ़ा हुआ हूं मुझे खोद नंगे पैरों तेरे घर तक आना है और आरा लेकर करके अपने बेटे की दो फांग बनानी है किस तरह से अपनी दुख भरी कहानी मोर्दज बताता है बाकी हवाला राग निकमाद हमसे कमी निका निकाए अरे बाडी आरे की तेज बना दिये दार रे बार रे बाडी आरे की तेज बना दिये दा प्रेद्य बना देदार रह बाड़ियारे कीते बना देदार रह बाड़ियारे कीते बना देदा किहां जादा मिजिक शैंंटर भलंगर्ट भाइ धर मित्तवर्जी की इस्तरण भूत हो गरके और मेरवानो राजा कहले गया रहे बाड़ी तु इस आरे से हर रोज लगडी काटता है लेकिन देख मैं आज अपने बेटे को अपने कड़े को इस आरे से चीरूंगा तु इतनी अच्छी दहार लगा देना कभी चीरती बार मेरा बेटा फड़का खा जाए किस तरह कहले ले अरे लकडी काटन याला आरा तीर दावद ने काटेगा एक लोहते बेटे की माँ काते खे काल जा पाटे मैं अपने हाथों थाल परोसू सिंग लहू ने चाटेगा ओए हाड मास ने चाबेगा सिंग लहू का पाणी पीवेगा एक सरत सुन के वाडी के तु कम मैं छाती सी मैं पई ने नो से जो नीर टपक जा से रन भुजन दी मैंगा हर ने नो से जो नीर टपक जा से रन भुजन दी मैंगा अब आपके पास आ रहे हैं सत्पाल दोसा एवं मेन पाल तो दोस्तों बाप भी देवर से पूछती है के देवर तैने ऐसा जुलम क्यों किया उससे ब्यांके क्यों छोड़ाया तो मजबूरी बताने लगया और दोनों के सवाल और जबाब मेरबानों किस तरी किसे उने लगे थुनिए अरे समझनास की देवरे कहाणी तेरी में कहाणी तेरी मेरे समझनास की देवर कहाणी तेरी में कहाणी तेरी में तापू में छोड़े आया तापू में छोड़े आया दोरानी तेरी में समझनास की देवर कहाणी तेरी में कहाणी तेरी में क्या वाद बस्ति नाम की प्याक क्यों दिछोड़ी उड़ जिसे बात मेरे ही चल में निर्मोही छोड़ सोवती रात में रही औरे सुनके तेरी बात नबाकी गात में रही ली किसी करमने खोश दोरना हात में रही अर रे कैसे युलती कैसे युलती आगी बुती श्यानी तेरी में श्यानी तेरी में अरी चापू मैं छोड़ आया दोरानी तेरी में दोरानी तेरी में दिखरे समझ ना सकी देवर कहाणी तेरी में कहाणी तेरी में तडफे की दिन रात पता ना कहका दक्के खावेगी जिनकी भरिस वेरन की याद मुझे तडफावेगी अरे तावर करके तावर करके चाईए देवरतन तापू में मिल जावेगी कई तिन होगे भब यबो तोहे से न पावेगी अरे रे अंखू में ना जाती दिखना पानी तेरी में अरे तापू में छोड़े आया दोरानी तेरी में अरे समझ ना सकी देवर कहानी तेरी में अरे ये सिक्रता बात जैसे पावेन जग सारे में फीतो हूरो की हूरोर मत पुछे उसके बारे में अरे धाटी कर्या बूलतन ल्यानी चैये तिलारे में नूना नाया डर गयारी गिरवी में धर्या हुया थारे में अरे निवालित दिवर लाभ हानी तेरी में और टापू मैं छोड़े आया दोरानी तेरी में दिख्रे समझ नास की देवर कहानी तेरी में कहानी तेरी में अरे कच्ची कहके कच्ची कहके बात ने दी नाड़ी काट सरया मेरी बाप भी कर दे मा भ्यू बुद्धी कर दी को नाका मेरी अरे लटन सिंग माने को मन साब पूरी करोत मा मेरी नईया कर दे पा राजबल गुड़ गावे का धा मेरी अरे हात जोड पूजा करती मसानी तेरी में और टापू में छोड आया दोरानी तेरी में अरे महबत की जूटी कहानी पे रोए कहानी पे रोए बड़ी चोट खाई जवानी पे रोए महबत की जूटी कहानी पे रोए कहानी पे रोए अब आपके सामने आ रहे हैं करमपाल शर्मा बोधी गाड़ी बैल पुराने एक गोरा एक काड़ा नहीं हाकने आवे हमसे बोड़ बने गढ़ियारा बोधी गाड़ी बैल पुराने एक दोरा एक काड़ा नहीं हाकने आवे हमसे बोड़ बने गढ़ियारा वोधी गाड़ी बैल पुराने चार कोसना मंजित आए सूरज चढ़ा सिखर में बैल हाक पे हार लिये हम नाहक अपर तफर में जीसको सिर सागड कई है फक गे बैल सफर में हर नंदी खड़ी बाट लखावे भर के क्रोश कुफर में बला टेम लिकर जाब हात भरन का हो जागा फिर चाड़ा बोटी का जी बैल पोरा ने इक गोरा एक का नहीं हम ने आवे हमसे गोर बने गड़्या आड़ा बोटी गाड़ी बैल पोरा ने इन परकार से नर्शीजी चल लेते हैं मोधे बायों को साथ लेकर लेकिन दोस्तों संकट में और संकटा घेर का है तो अचानक रास्ते में गाड़ी तूट जाती है याले गड़ी तूट गई अब कैसे इसे बनावें मोधे बाई निचे उत्रे चारो तरब लखावें हारे कहो राम ही मती हर ने ते लगावें सुनके तेर भगत की हरी गढ़ वाला बन के आवें हाप दिगिडे कारद वही बनावें से सब का रख वाला इस परकार से अपने भगत को संकट में देख करके अब तो भग्मान क्रिशन चल देते हैं और चले आये उसी अस्थान पर जहां नर्शी जी की गाढ़ी बिगी हुई थी काला चोट कंबल का ओड करके और आचर के गढ़वाले का रूप धारं करके क्या कहते हैं हाँ गढ़वाले का रूप धार कंबल का चोट ओड के सुनी भगती तेर प्रभू आये थे भाज तोड के मैं धर गढ़ी ठीक बना जूँ बला हाँ चोट के थोड़ी तेरा आराम करोगा जी का ख्याल चोट के हाथ लगा तेही गाची बढ़गी तेरा जी नर्शी लाला को तेही गाची है पुरा ने एक गोला एक का नहीं हाथ ले आँ मैं हमसे बढ़ बन गढ़ ला तोड़ी गाची बहल पुरा ने अब तो अग्वान किर्शन कारी कमली ओड़ करके नर्शी जी का गढ़वारा बन जाते कहते हैं कि लाला मैं आपको सिरसा गढ़ पहुंचाऊंगा कैसे बला हाथ जोड़ के जोड़ के गढ़ी चाल पढ़ा फिर सारे भगत बढ़ाए बैलों मैं पिजडी सी बढ़गी थमते नहीं थमाए दिन चिपने मैं तेर घई दी सरसा गढ़ मुहुंचाऊंगा अंतर ध्यान हुया गढ़ आला ना भेद किसी को पाए अंतर ध्यान हुया गढ़ आला ना भेद किसी को पाए आ राम रतन भगतों के चाहे राम रतन भगतों के चाहे करता मुर्ली वाला अब आपके सामने आ रहे हैं करम पाल शर्मा एवाम मन्जू शर्मा हर नंदी मत मार को लडे लाज रख ले मेरी हर नंदी मत मार को लडे लाज रख ले मेरी तिरसा गड़ में चाल आ जाना तो खाल तर लू तेरी या दुनिया तो कहने के लिए बढ़िये बात सुन। हाँ भात के करण आना पड़ क्या बिट्टी बाद लखाती सारा क्यार सैसे ल्याया चाट चाट के भाती बला साधू संत फकीरां के तो दर्शन दुनिया चाहती नने कुमारी हस्यारी मने सो सो बात बढ़ाती आया दुनिया मूँ आई गाती क्यूं मूँ आशूत भेरी मेरी नाक पटा दी सब दर्या सने कर दी तुपाढ भेरी हर नंदी मत मार को लड़े लाज रख दे मेरी निक सिरिसा बढ़ से चालिया जाना तो खाल तार लू तेरी हाथ देते हैं मैं फोल न दिला जाऊँगा हाथ नद तुदे रख नोली हाथ देखें भाथ बला देखें भाथ नहीं ठैरूँगा मत मार मेरे वोली भूखा नंग फ़कीर फिरे के भाथ म देखा न्योली बला लिये दिये तैना पूरे पटे इस्वर भरते जोली संतों की टोली सेवा कर हो जा बड़ी बड़ेरी हार नंदी मत मार को लिड़े बेट लाज रख ले मेरी तिरसागड में चाल्या जाना तो खाल तर लू तेरी तिक तिरसागड में चाल्या जाना तो खाल तर लू तेरी ओ भाज मखार इसकी तेम्पुने रोकोवे सारी दुनिया पाने मारन लाजीज इस अंधिस्वास ना छोड़ दे घर आये कंगाल बाप की मतनाई जत तारे जिस्वास ने रोकोगे दुनिया तने मारे सामल शाँ आवेगा भात की जान पठ जासारे अंधिस्वास ने बैठा तू किसी बट निहारे ओ डुबे ने तो वो ही उभारे हो गरदिशी फेरी हर नंदी मत मार को लिडे बेट लाज राख ले मेरी दिके एक बात और बता रहा हूं देखी के कंगाली में और खोटे में सब की सूनी पढ़ जाती है दिके अपने कान दबा के अपना काम काढ़ ले हा कंगाली में हर नंदी तू अच्छी मंदी कह ले कवशाला पे पाहर लिकड़ जा जंगल में रहे ले समय कवह दे ही ना मानस सब दरियां की सहले मन नूही भास मनोता था मैं जाणू थी जिन पहले सिरी प्रेम गुरू की शरण तू गहले प्रेम गुरू की शरण तू गहले हटेगी मोह की घेरी रामरत दंजाल हटेया खाटा की बढ़ मेरी वला हर नंदी मत मार कोलडे लाज रख ले मेरी तू सा गड़ में चाल्या जान दो हाल अलू कर लू से रि लिकड़ ना हगड़ से चाल्या जान दो हाल कर लू से अरे कौन आ रहा है भाई देखिये महरवानो एक दोचस्मी बार एक पडोशी और एक पडोशन की लड़ाई है कट्डे और कट्या के उपर इस दोचस्मी तक्रार को लेकर शेज पर आ रहे हैं अमपाल बमलेरी रेटाल और पुष्पावुसाई दिल्ली स्वाई ये सुनते हैं बड़ास्ट्री और बड़ास्टन की किस परतार से तक रहा चल रही है किस रागनी के माद धम से अरे चोड़े क्या बात चोड़ी मेरी बात सुन ले अपने कटड़े दो डाट के रखा कर क्यू बला क्यू बला यह जब भी मेरी कट्या को देखे अपने एक आंक बंद कर ले क्या बात चोड़ी सुन ले मेरी सुना दे अपने इस कटड़े को बांद के रखा कर क्यूं बला यह बता दूं बता दे ना तुब बताई दे आच छोड़ी फिर मैं भी तेरी कट्या के आप बता हूं आज है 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 जो तुम मेरी बाहर शुन ले पहले पहले शारी किताब खोल दूगा तेरी कट्या के आथ अरे मने तो एक जरासी खोली थी है अ है अ आजी ना यूद पूरी खोल दूगा मैं बाहर सुने मेरी पाशोना दे तू पर खोल के जाओंगा तेरा कट्डा हुआ इसमें दाठी के रखिये तेरी कट्या लेवे फंगना तू भी बांद के रखिये तेरी कट्डा हुआ लपंगा इसमें दाठी के रखिये तेरी कट्या लेवे फंगना तू भी बांद के रखिये तोड़ी तेरी कतिया मेरे कट्ड़े को इसारा करें बिल्कुल तेहनी आक्से करें तेहनी आक्से करें अच्छा पर हो जान देन का मेल अपने कट्ड़े ने चोरे कही बानो दूर ने जाके पिल्कुल ना बंधू क्यों हों दे काम ठका पेल अरे बाप्पु तक मतने पहुचे निद्र राम जिलाल दी खादू आल तुछा अच्छा तो तुछ शुना आज अपने कट्ड़े ने चोरे कही बानो दूर ने जाके पिल्कुल ना बंधू शुन ले आगे हैं कह दे तुछ पहले अपने कत्ड़ें ने झोरे करि बाँद दूरने जाके अरम रकट ने देखे बिणया मर जागी दस खाके चूं बोले दूबे धंगा इतुने गाठ के रखिए तेरी कत्या लेवखंगा तु भी बाण्ध के रखिए तेरा कट्ड़ा हुआ लफंगा इसने दाटिके रखे तेरी कट्ड़ा ले वेपंगा तुभी बांद के रखे मेरे कट्ट्टे की शान देखके तेरी कट्टिया दूर से जिक्के मेरी मेरी शान तो आज पहली बार देखी तो न देखा वाग्या क्या होता है के वोली के वोली के कही है अब सुना दे फुर्णा फर्दा खोल देखा तेरी कट्टिया पे रोब जमावे अरो यदा दे तेरी कट्टिया की या बिल्कुल न दटपावे यदे हर दम करता दंगा इसने दाठ के रखिये तेरी कट्टिया लेवे पंगा तु भी बांध के रखिये कि आप अधिक कर दो पाइब कर दो दोर चोड़े को डाट ले अधिक दिया दिए अधार कथिल ली ए कई रोज से कहरे क्यों ना तू कट्ड़ेने डाटे क्यों जू तो बदना में करेया कट्या चारे कट्या क्यों जू तो बदना में करेया खट्या चारे कट्या क्या भला शुने दे आठोरी दू या तै हो रहा तेज पतंगा इतने डाटे के रखिये तेरी कट्या लेवे पंगा तू भी बांद के रखिये केरा कट्या हुआ लपंगा इतने डाटे के रखिये तेरी कट्या लेवे पंगा तू भी बांद के रखिये इस रागनी पर फुष होगे मुकेश पर मा स्यानी से और मुन्नाबाद स्यानी से दोसो एक्यावन और दोसो एक्यावन पाम्सो रुपे इनाम में दे रहे हैं और इनका कहना है अपनी कट्यार कट्या के लगते बढ़ा दिए ठीके छोरी मेरे कट्ड़ा इतना सरीफ है हंसे आज मास्तर भी जाने है इसकी सराफत्तु तेरी कट्या बहुत उचलरी आज कर इस पर ही रोक लगा ले तू क्या बोली भला बस्ति राम घवाहिस में तो बुला बस्ति राम को भी आज है अब सुना देता क्यों क्यों तु अर्दी में कदा बन रहा है खेलन दे ओली न तो नगू इजाजत है बस्ति राम से मुझ लिए फिर कट्या साथे भोली और यों पाल के खेलन दे जी भरके आख्यमी चोली याते बिल्कुल हांडे नंगा इसमें दाठिके रखिये तेरी कट्याले वैंपंडा तु भी बांध के रखिये तेरी कट्याले वैंपंडा तु भी बांध के रखिये तेरी कट्याले वैंपंडा तु भी बांध के रखिये